India में अगर हम क्रॉप्स की सीजनल क्लासिफिकेशन देखें तो तीन सीजन मेन हमारे पास निकल करके आते हैं। ये सीजन्स बेसिकली किस तरीके से होते हैं कि ग्रोथ पीरियड एक क्रॉप का क्या है और उसकी फ्लावरिंग के लिए बेस्ट पीरियड क्या है, या जिसको साउथ वेस्ट मानसून सीजन भी बोला जाता है। इसका जो पीरियड होता है इस सीजन का वो जून जुलाई से लेकर सितंबर अक्टूबर तक का रहता है। बेसिकली ये वो क्रॉप्स होती हैं जिनको वार्म वेट वेदर चाहिए होता है ग्रोथ पीरियड के टाइम पर। फ्लावरिंग के टाइम पर शॉर्टर डे ड्यूरेशन, क्योंकि जैसे जैसे हम दिसंबर की तरफ बढ़ेंगे वैसे वैसे जो डे ड्यूरेशन है वो शॉर्ट होती जाएगी। मेज, कैस्टर, ग्राउंडनट। दूसरा सीजन होता है राबी क्रॉप्स या जिसको हम पोस्ट मानसून क्रॉप्स बोलते हैं। ये अक्टूबर नवंबर से लेकर के जनवरी फेब तक कंटिन्यू करता है। ये वो क्रॉप्स होते हैं जिनको बेसिकली कोल्ड ड्राई वेदर चाहिए ग्रोथ पीरियड के टाइम पर, और फ्लावरिंग के टाइम पर डे लेंथ जो है वो थोड़ी लॉन्गर होनी चाहिए। एग्जाम्पल में वीट, ओट्स, पोटैटो, कैबेज ये सब आएंगे। फिर आपका नेक्स्ट जो सीज़न आता है वो आता है जैद या जिनको हम समर क्रॉप्स बोलते हैं। ये खारिफ और राबी के बीच का सीज़न होता है, यानी कि फरवरी मार्च से मई जून का। और ये वो क्रॉप्स होते हैं जिसमें वार्म ड्राई वेदर की रिक्वायरमेंट होती है और फ्लावरिंग के लिए जो डे लेंथ है वो लॉन्ग होनी चाहिए। इसमें एग्जाम्पल आ जाते हैं जैसे आपके cowpea, black gram, green gram.